हेलो मेरे प्यारे बच्चों welcome to my YouTube channel Neelam Porwal zero eight two one. और बच्चे कैसे हैं आप? चलिए अच्छे ही होंगे। अभी तक हमने अपने जितने भी वीडियो बनाए, काव्य में बनाए। आज का हमारा जो वीडियो रहेगा वो होगा गद्य का। आपका गद्य का चैप्टर है Lakhnavi andaaz. चैप्टर हमारा है Lakhnavi andaaz. ये एक व्यंग से भरा हुआ चैप्टर है। इसमें क्या है, जो हमारे राइटर हैं उन्हें एक कहानी लिखनी होती है, तो कहानी के लिए उनको चाहिए होता है कि एकांत, और किस चीज़ को लेके कहानी लिखें, किसके ऊपर, मतलब उस कहानी के पात्र कौन होना चाहिए, उस कहानी का जो मेन किरदार है वो, मतलब उसमें जो टॉपिक होना चाहिए वो विषय कौन सा, किस विषय पे लिखना चाहिए। तो जो इस कहानी के राइटर हैं वो हैं यशपाल जी। तो जो इस कहानी के बारे में मैं ये बता दूं, आपकी ये क्षितिज है, यही बुक आपकी चलती होगी, इसी का ये चैप्टर है Lakhnavi andaaz. तो थोड़ा सा हम बुक से पढ़ते हैं, फिर उसके बारे में मैं आपको शॉर्टली बता देंगे। तो मुस-, बुक से स्टार्टिंग करते हैं रीडिंग। मुश्किल की पैसेंजर ट्रेन चलने पड़, पड़ने की उतावली में फुंकार रही थी। फुंकारने से मतलब यहाँ पे जो स्टेशन पे जब ट्रेन खड़ी होती है वो चलने लगती है तो वो हॉर्न देती है। ये उस समय की बात है, तब वो कोयले, अब तो इलेक्ट्रिक वो ट्रेनें चलती हैं, बिजली से चलने वाली हैं, पहले क्या था कोयले से चलती थी, तो वो धुआं देती थी हॉर्न के साथ साथ। आराम से सेकंड क्लास में जाने के लिए दाम अधिक लगते थे, मतलब सेकंड क्लास। आज तो हमारे फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और एसी वगैरह की अलग अलग क्लास हो गई। जनरल में क्या होता था, जो जनरल डब्बे होते थे उनमें भयंकर भीड़ जाती थी, लोग बहुत से टिकट बिना टिकट के भी होता था, पर सेकंड क्लास में जाने के लिए उस समय की बात है, तब ये उस समय सेकंड क्लास में जाने के भी बहुत पैसे लगते थे। तो भीड़ से बचकर एकांत में नई कहानी के संबंध में सोच कर सोच सकने और खिड़की के प्राकृतिक दृश्य देख सकने के लिए टिकट सेकंड क्लास का लेखक दिया। मतलब जो लेखक था वो चाह रहा था कि मुझे एक मतलब सेकंड क्लास में बैठूंगा तो हो सकता है थोड़ा मतलब जगह अच्छे से मिल जाए और खिड़की के पास बैठ सके। और जो जनरल डब्बे पहले होते थे, जनरल तो आज भी भरे रहते हैं, तो जनरल डब्बे में क्या होती थी, बहुत भीड़ होती थी, तो विंडो के पास बैठना तो बहुत दूर की बात है। फिर जब वो विंडो के पास ही नहीं बैठेगा तो बाहर के नज़ारे कैसे दिखेगा, और शांति नहीं मिलेगी उसे जो एकांत चाहिए था, अपने नई कहानी के लिए जो विषय चाहिए था, जो किरदार चाहिए था, उनके बारे में सोचने के लिए उसको जो एकांत चाहिए था वो उसे नॉर्मली डब्बे में, जनरली डब-, जनरल डब्बे में नहीं मिल सकता था। तो इसलिए उसने, लेखक ने सोचा कि अपनी नई कहानी की रचना के लिए सेकंड क्लास डब्बे का वो टिकट ले। तो वो वैसा ही करते हैं तो वो अधिक दाम उसको उन्हें देने पड़ते हैं और उसके बदले वो सेकंड क्लास का डब्बा, डब्बे का टिकट ले लेते हैं। अब क्या होता है, जो राइटर है वो ट्रेन में एंट्री करते हैं तो उसके आगे का गाड़ी छूट रही थी सेकंड क्लास के छोटे डब्बे को खाली समझकर जरा दौड़कर उसमें चढ़ गए। अनुमान के प्रतिकूल डब्बा निर्जन था। निर्जन से मतलब यहाँ पर उसमें मतलब कोई भी नहीं है। जो राइटर थे वो गाड़ी मतलब चलने लगी थी, हॉर्न दे के धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ रही थी। तो राइटर ने सोचा कि ये वाला डब्बा खाली है, निर्जन है यानी तो उसको दौड़ दौड़कर वो पकड़ने का प्रयास करने लगे। एक बर्थ पर लखनऊ के नवाबी नस्ल के एक सफ़ेद पोश सज्जन बहुत सुविधा से पालथी मारे हुए बैठे थे। जब वो उस डब्बे में प्रवेश करते हैं तो वहाँ पर एक सीट पर एक सज्जन बैठे हुए थे, यानी एक व्यक्ति बैठे हुए थे पालथी मार के, पालथी मतलब लेग बाइंड करके, जैसे हम लोग मोस्टली खाना खाते समय बैठते हैं तो वैसे ही वो बैठे हुए थे सफ़ेद पोश, यानी सफ़ेद कपड़ों को धारण किए हुए थे, सफ़ेद कपड़े पहने हुए वो वहाँ पर बैठे थे। सामने दो ताजे चिकने खीरे तौलिए पर रखे थे, खीरे यानी जो हम खाते हैं, कुकुम्बर। तो वो सामने ही उन्होंने अपनी सीट पर तौलिया बिछा रखा था और उस पर क्या रखे थे, चिकने चिकने यानी बड़े अच्छे से खीरे वहाँ पर रख रखे थे। इसके बाद है, डब्बे में हमारे सहसा कूद जाने से सज्जन की आँखों में एकांत चिंतन में विघ्न का असंतोष दिखाई दिया। जिस प्रकार लगता है इस कहानी में जिस प्रकार राइटर एकांत चाहते थे, उसी प्रकार जो सज्जन वहाँ पहले से बैठे थे वो भी एकांत के उसमें थे कि उन्हें भी एकांत चाहिए था। और जैसे ही राइटर उस डब्बे में प्रवेश करते हैं तो जो नवाब जी जो मतलब पहले से जो सज्जन बैठे हुए थे सफेद पोश कपड़ों में पालथी मारे, तो उनके एकांत में क्या हो जाता है, विघ्न राइटर के प्रवेश करने पर। तो जो यह कहानी के लिए सूझ की चिंता में हो या खीरे जैसी अपदार्थ वस्तु का शौक करते देखे नवाब जाने के संकोच में हो, जो उन्हें असंतोष दिखाई दिया था। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं या तो मुझे देखकर हो रहा था या फिर उन खीरों को देखकर कुछ असंतोष सा उन्हें महसूस हो रहा था। नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया। संगति के लिए मतलब ट्रेन में हम लोग मिलते हैं, कुछ लोग आपस में थोड़ा लंबा सफर होता है तो थोड़ी बातचीत हो जाती है। जैसे दो जेंट्स ले बैठे होते हैं तो आपस में थोड़ा थोड़ा बातें होने लगती हैं, आप कहाँ से हैं, कहाँ जाना है, क्या काम है, थोड़ा थोड़ा अपना ज़्यादा डिटेल नहीं। दो महिलाएँ हो तो, तो बात ही क्या, वो बहुत जल्दी उनमें संगति का असर दिखता है। तो यहाँ पर क्या था, जो नवाब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया, न मतलब जो नवाब साहब थे, वो मतलब इच्छुक नहीं थे राइटर से ज़्यादा मेल जोल बढ़ाने के, मेल जोल बढ़े मतलब बोलना नहीं चाहते। नवाब साहब की सुविधा और संकोच के कारण का अनुमान करने लगे। अब जो राइटर थे वो सोचने लगे नवाब साहब को मतलब संकोच किस बात का हो रहा है। नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने का अनुमान में किफ़ायत के विचार से सेकंड क्लास का टिकट खरीदा हो और अब गवारा ना हो कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें मझले दर्जे में सफ़र करता दिखे। अकेले सफ़र का वक्त काटने के लिए ही खीरे खरीदे होंगे और अब किसी सफ़ेद पोश के सामने खीरा कैसे खाएँ। अब जो नवाब जी जो बैठे हुए थे, वो उस डब्बे में जो सोच रहे थे कि मैं अकेला ही बैठकर मतलब उस डब्बे में वो किसी और को नहीं चाहते थे। नया राइटर की भी सेम सोच थी और वही सफ़ेद पोश व्यक्ति थे। तो जो नवाब साहब थे, उन्होंने दो खीरे खरीदे थे कि जो उनका अकेले का सफ़र और एकांत उन्हें भी चाहिए था और एकांत राइटर को भी चाहिए था। तो जो खीरे उन्होंने खरीदे थे अपने एकांत के सफ़र को मतलब जल्दी से उनका कट जाए एकांत का सफ़र, इसलिए उन्होंने वो खीरे उस सफ़र को काटने के लिए खरीदे थे। हम कनकियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे। कनकियों से मतलब बड़े ध्यान से उनकी ओर देख रहे थे। अंदाज अर्ज़ जनाब खीरे का शौक फरमाएँगे? नहीं, मैं थोड़ा नवाब साहब कुछ देर गाड़ी की खिड़की के बाहर देखकर स्थिति पर गौर करते रहे। मतलब जो नवाब साहब थे वो खिड़की की तरफ़ बैठे हुए थे और बाहर देखकर वहाँ पर मतलब स्थिति का जायजा लेते रहे। वो नवाब साहब ने सहसा हमें संबोधित किया। नवाब साहब ने किसे संबोधित किया? राइटर से बोलते हैं। आदाब अर्ज़, जनाब खीरे का शौक फरमाएँगे? राइटर से वो पूछ रहे हैं, क्या आप खीरे को खाने आ, खाना चाहेंगे? नवाब साहब का भाव प्रतिवर्तन अच्छा नहीं लगा। नवाब साहब का जो सहसा सहसा भाव, यानी जो एकदम उनके व्यवहार में बदलाव आया। मतलब पहले तो वो जैसे थोड़ा और ऐसा लग रहा था उनको देखकर कि वो राइटर को उस डब्बे में पसंद नहीं कर रहे हैं, और फिर एकदम उन्होंने आके उनके बिहेवियर में क्या हो गया, थोड़ी सी चेंजिंग हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि जब वो राइटर से खीरे को खाने के लिए पूछते हैं। अच्छा नहीं ले भाप लिया आप शराफत का गुमान बनाए रखने के लिए हमें भी मामूली लोगों की हरकत में लतेड़ लेना चाहते हैं। जनाब दिया शुक्रिया, किबला शौक फरमाएँगे। तो जो राइटर होते हैं वो उनसे इसको खीरे को खाने के लिए मना कर देते हैं। अब क्या होता है इसमें, नवाब साहब ने फिर से एक पल खिड़की के बाहर देखकर गौर किया और दृढ़ निश्चय निश्चय से खीरे के नीचे रखा तौलिया झाड़ कर सामने बिछा दिया। तो जो नवाब साहब थे, उन्होंने खिड़की के बाहर फिर से देखा और वो खीरों को उठाया अपने सीट के नीचे से। एक लोटा उन्होंने पानी का भर रखा था, खिड़की के बाहर उसको खीरों को धोते हैं और फिर से अपना तौलिया बिछाते हैं और उन खीरों को क्या करते हैं, वो काटने लगते हैं। अब लखनऊ स्टेशन पे खीरा बेचने वाले खीरे के इस्तेमाल का तरीका जानते थे। लखनऊ के ये स्टोरी कहाँ पे है? लखनऊ। जो लखनऊ में स्टेशन पे खीरा बेचने वाले खीरे के इस्तेमाल का तरीका जानते थे। ग्राहक के लिए जीरा मिला, नमक मिला और पिसी हुई लाल मिर्च की पुड़िया भी आ जाती। मतलब जो नवाब साहब थे वो अपने लिए क्या लाए थे? लाल मिर्च भी लाए, नमक भी लाए और जीरा भी लाए। नवाब साहब ने बहुत करीने से खीरे को फाँका। तो यहाँ पर जो करीने का मतलब दिया हुआ है वो है आपका ढंग से, बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है ना, तरीके से। तरीके से भागा। अब क्या है यहाँ पे नवाब साहब ने बहुत, हाँ ये हमारा हो गया, फांकों पर जीरा मिला, नमक मिला और लाल मिर्च की सुर्खी बुरक दी। बुरकने की मतलब छिड़क दिया, ठीक। उनकी प्रत्येक भाव भंगिमा और जबड़ों में स्फुरण से स्पष्ट था कि उस प्रक्रिया में उनका मुख्य खीरे के रसवादन, रसवादन मीन्स यानी जैसे मुंह में पानी आता किसी आ, आ, जैसे आ, चाट को देखकर ज़्यादातर कुछ देखकर, पटाखे को देखकर जैसे बहुत से लोगों के मुंह में पानी आ जाता है। आ, आपने देखा होगा ट्रेन में या बसों में हम सफ़र करते हैं तो वो आ, कुछ वो दौली और प्याज, नमक, नींबू वगैरह ऐसा करके आइटम बनाते हैं, उनको देखकर मुंह में पानी आ जाता। तो यहाँ क्या था, जिस प्रकार से राइटर ने खीरों को काटा, उसमें नमक लगाया, लाल मिर्च लगाई, भुना हुआ जीरा लगाया, तो इससे क्या था, जो लेखक का मुंह में पानी आ गया। पर क्या था वो, अब आगे देखते हैं वो लेते हैं कि नहीं लेते हैं, ठीक है ना। रसवादन की कल्पना से ही प्रभावित हो गया। हम कनकियों से देखकर सोच रहे थे कि मियाँ रईस बनते हैं, लेकिन लोगों की नजरों से बच सकने के ख्याल में इनकी असलियत पर उतर आए। नवाब साहब ने फिर एक बार अपनी आंखें एक बार हमारी ओर देख लिया। वल्लाह शौक कीजिएगा, लखनऊ का वालम खीरा है। जो नवाब साहब होते हैं, मतलब ये सब करने के बाद खीरे पे नमक जीरा लगाने के बाद फिर से एक बार फरमाते हैं उनसे, मतलब पूछते हैं राइटर से कि आप लेंगे इस खीरे को, मतलब फिर से खाने के लिए उन्हें पूछते हैं।
नमक में छिड़क दिए जाने से ताजे खीरे की पनी आती फांके देखकर मुँह में पानी ज़रूर आ गया। जब उस पर नमक छिड़क दिया गया तो जो खीरे में था क्या? पानी, वो पानी थोड़ा निकल आता, छूट जाता उसमें तो वो और रसीला सा था तो उसे देखकर राइटर के मुँह में क्या आ गया? पानी आ गया, पनी आ गया वो। लेकिन इनकार कर चुके थे, क्योंकि लेखक अब वो उसको ले नहीं सकते थे, क्योंकि पहले से ही वो मना कर चुके थे। तो जब उन्होंने पहले से ही खीरा लेने के लिए मना कर दिया था तो उसको ले कैसे लेते? तो अब वो चाह कर भी उसके लिए हाँ नहीं कर सकते थे तो उन्होंने मना कर दिया। आत्मसम्मान निभाना भी उचित समझा। आत्मसम्मान भैया बढ़ना बहुत होता ना अदम एक कहावत है, मन मन भावे मुड़ी हिलावे। मतलब मन तो कर रहा है उसको खाने के लिए, पर पहले से जो मना कर दिया, इसलिए नहीं कर रहे हैं वो। चाहते हैं खाना, पर वो उसे खा नहीं सकते, क्योंकि अब यहाँ क्या बात आ गई, मान सम्मान वाली सम्मान वाली बात आ गई। शुक्रिया, इस वक्त तलब महसूस नहीं हो रही है, मैदा जी, मैदा भी जरा कमज़ोर है। किबला शौक फरमाया तो उन्होंने कहा जो राइटर थे कि मुझे अभी इस वक्त इसकी आ, जो मतलब उस उनको राइटर को क्या अभी मुझे इसकी मतलब आवश्यकता नहीं लग रही है खीरा खाने का मतलब वो फिक्स है। मैदा का मतलब यहाँ दिया हुआ पाचन शक्ति से, जो पाचन शक्ति है अभी थोड़ी कमज़ोर है, यानी वो डाइजेस्ट करने का जो अभी उनका सिस्टम था वो क्या है, थोड़ा कमज़ोर है। उन्होंने ये क्या बनाया, एक बहाना। फिर किरबला शौक फरमाएँगे, ठीक है। नवाब साहब ने संतुष्ट आँखों से नमक मिर्च के संयोग से चमकती खीरे की फांकों की ओर देखा, खिड़की के बाहर देखकर दीर्घ निश्वासन लिया। खीरे की एक फांक उठाकर ओठों तक ले गए, फांक को सूंघा, स्वाद के आनंद में स्वाद के आनंद में मुंद गई। मतलब अब राइटर यहाँ पे क्या कर, वो सॉरी नवाब साहब क्या करते हैं, उनको जो खीरा उनके हाथ में आता है उसे सूंघते हैं, बड़ी लंबी सांस लेते हैं, बड़ी आँखें बंद करके उसको अपने होठों तक ले जाते हैं, पर वो उसका क्या करते हैं, चखते नहीं है, उसको खाते नहीं है। देखिए क्यों, मुँह में भर आए पानी का घूंट गले में उतर आया। तब नवाब साहब ने फांक को खिड़की के बाहर छोड़ दिया। मतलब उसकी खुशबू लेते हैं खूब लंबी सी, उसको सूंघते हैं, ऑटो तक ले जाते हैं, महसूस करते हैं और क्या करते हैं, बाहर फेंक देते हैं। नवाब साहब खीरों को फांकों को नाक के पास ले जाकर वासना से रसवादन कर खिचड़ी सॉरी खिड़की के बाहर फेंक देते हैं।
नवाब साहब ने खीरे की सब फांकों को खिड़की के बाहर फेंक कर तौलिए से हाथ साफ़ कर और ओठ पोंछ लिए और गर्व से गुलाबी आँखों से हमारी ओर देख लिया। मानो कह रहे हो, यह है खानदानी रईसों का तरीका। मतलब वो यहाँ पर राइटर कह रहे हैं कि उन्होंने क्या किया, जो खीरे को इतने अच्छे से काटा, उस पर नमक लगाया, मिर्च लगाई, जीरा लगाया और क्या किया, उसको खाया नहीं। एक लंबी सी गहरी सांस के साथ उसकी खूब गहराई से उसकी खुशबू ली ओठों तक, मुँह तक ले गए, पर उसको चखा नहीं, क्या कर दिया, उसको खिड़की के बाहर फेंक दिया। और ये दिखाया, देखो ये होते हैं रईस लोग, ये नवाबी खानदानी रईस लोगों का खाना ऐसा होता है। नवाब साहब खीरे की तैयारी और इस्तेमाल से थक कर लेट गए। हमें तस्लीम में सिर कम कर लेना पड़ा, खम कर लेना पड़ा। यह खानदानी तहजीब, नफासत और नज़ाकत है। अब यहाँ पर दिया हुआ है जो आपको तस्लीम मीन्स होता है सम्मान, सिर खम करना, सिर खम मीन्स होता है सिर झुकाना, सिर खम यानी कि सिर झुकाना, तहजीब शिष्टाचार हो गया, नज़ाकत मीन्स कोमलता, नज़ाकत कोमलता, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइटर है वो कह रहे हैं जब उनकी इस आद को देखकर ऐसा लगा, मतलब उन्होंने इतनी मेहनत करी, उस खीरे को धोया, पोंछा, काटा, सलीके से उसको रगड़ा, उसका जो झाग होता वो भी बाहर फेंका, उसके बाद उसमें नमक लगाए, मिर्च लगाए, इतना सब करने पे क्या थे वो थक गए थे और इस बार कारण उन्होंने खीरे को सूंघ कर फेंका, अपने टॉवल से हाथ पोंछा और वहां सीट पर लेट गए। हम गौर कर रहे थे कि खीरा इस्तेमाल करने के इस तरीके को खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना की कल्पना से संतुष्ट होने का सूक्ष्म नफिस या अब्स्ट्रैक्ट तरीका ज़रूर कहा जा सकता है, परंतु क्या ऐसे तरीके से उदर की तृप्ति हो सकती है? उदर मीन्स होती है पेट को। मतलब यहाँ पर यहाँ पर ही जो राइटर सोच रहा, मतलब जिस सोच के साथ उस ट्रेन में उन्होंने प्रवेश किया था, किस सोच के साथ कि उन्हें वहाँ एकांत चाहिए और एक नई कहानी के लिए एक नया विषय चाहिए और उसमें उस विषय के हिसाब से कौन कौन से किरदार, जिस हिसाब से वो सोच के उस ट्रेन में उन्होंने सेकंड क्लास के डब्बे में प्रवेश किया था, तो यहाँ पर उन्हें उन नवाब साहब को देखकर उन्होंने जैसे कि खीरे को सूंघ कर उनका उदर तृप्त हो गया। उदर मीन्स पेट, तृप्त मीन्स भर जाना, संतुष्ट हो गया। तो जब उस खीरे की खुशबू से पेट भर, और डकार भी आ जाती है नवाब साहब को कि पेट भर गया, ठीक है ना, तो फिर बिना किसी किरदार के, बिना किसी विषय के, अभी आगे चलिए हम बताते हैं फिर आपको। तो तृप्त तरीका ज़रूर कहा जा सकता है, परंतु ऐसे तरीके से उदय की तृप्ति भी हो सकती है, वो थोड़ा राइटर यहाँ सोच रहा था। आगे देखिए, नवाब साहब की ओर से भरे पेट के ऊँचे डकार का शब्द सुनाई दिया। मतलब उन्होंने खाया नहीं था, उन्होंने खाया नहीं और उसको सूंघा था और सूंघने से क्या है, उनको एक लंबी सी बड़ी सी डकार आती है जो लेखक तक को सुनाई देती है। नवाब साहब ने हमारी ओर देखकर कह दिया, खीरा लजीज था। ये देखिए सो, सोचने वाली है, जब उन्होंने वो चीज खाई नहीं और कह रहे हैं कि खीरा क्या था, लजीज यानी बहुत ही स्वादिष्ट था। ठीक, लेकिन होता है सकिल नामुराद मैदे पर बोझ डाल दिया। लेकिन क्या था, वो क्या कर सकते थे, नामुराद मैदे पर बोझ डाल दिया, यानी कमजोर अपनी पाचन शक्ति पर उन्होंने बहाना जो था उस पर मतलब वो डाल दिया कि खा नहीं सकता था वो। ज्ञान चचू खुल गए, पहचाना ये कि नई कहानी के लेखक खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से पेट भर जाने पर डकार आ सकते हैं। यानी अब दिमाग में राइटर क्या आया कि खीरे के सुगंध से ही उस और स्वाद की कल्पना, स्वाद की कल्पना यानी उसका स्वाद कैसा होगा ये सोचकर ही जब पेट भर जाने पर डकार आ जाती है तो हो सकता है तो बिना विचार, घटना और पात्रों के लेखक की इच्छा मात्र से नई कहानी क्यों नहीं बन सकती। तो वो यही पूछना है, बिना किसी कहानी के और बिना किसी पात्र के कहानी एक क्यों नहीं बन सकती, मतलब जरूरी नहीं है उसमें सच्ची घटना, एक काल्पनिक घटना पर कहानी क्यों नहीं बन सकती। तो इस जो कहानी को मैंने बताया इसके कितने पॉइंट हो सकते हैं, पाँच पॉइंटों में इस कहानी का पूरा सारांश हो जाए। ये तो मैंने पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन कर दिया आपको इसमें पढ़ के। अगर शॉर्टली जाए तो देखिए इनको हम पांच इसकी हेडिंग बना सकते हैं। पहली हो जाएगी लेखक द्वारा सेकंड क्लास में रेल यात्रा, मतलब एक पॉइंट हो जाएगा। तो हम इसमें ये बता देंगे कि जो लेखक थे वो सेकंड क्लास डब्बे में क्यों यात्रा करना चाहते थे, तो इसमें वो सब आ जाएगा क्योंकि लेखक को एक नई कहानी का एक कहानी लिखनी थी और एक उस पर विषय उसे पता नहीं, तो उस विषय पता था, उसके पात्रों के बारे में आप विचार करने हेतु एक एकांत की आवश्यकता हुई, जिस कारण उसने सेकंड क्लास ट्रेन के सेकंड क्लास डब्बे का टिकट लिया। सेकंड हेडिंग हो जाएगी नवाब साहब का खीरे को काटना। नवाब साहब के खीरे को काटने की जो प्रक्रिया पूरी थी, पहले वो खीरे को मतलब सीट के नीचे रखे लोटे को खिड़की के बाहर करके धोते हैं, फिर टॉवल से पोंछते हैं, फिर चाकू से बड़े प्यार से काटते हैं, उसमें झाग निकालते हैं, झाग निकालने के बाद छीलते हैं और नमक, मिर्च, जीरा उस पर आदि लगाते हैं। ये सारी प्रक्रिया आ जाएगी इसमें। थर्ड वाला हमारा लेखक के दोबारा, लेखक से दोबारा पूछना। यहाँ पर जब एक बार लेखक से पूछता तो लेखक पहले ही मना कर देते हैं और दोबारा जब पूछते हैं तो लेखक का मना करना क्यों हो जाता है? क्योंकि वो सम्मान पर बात आ जाती है, क्योंकि लेखक पहले से ही मना कर चुके थे कि वो नहीं खा सकते, क्योंकि उनका जो पेट है वो थोड़ा पाचन शक्ति खराब है, डाइजेस्टिंग सिस्टम थोड़ा उनका बिगड़ा हुआ था, इसलिए वो खीरा नहीं ले सकते थे, क्योंकि उनका मन था, फिर भी वो इन्हीं चीजों को हमें क्या करना, थोड़ा थोड़ा इनको डिटेल, हम शॉर्ट में कहानी अगर समझ लेंगे ना तो इनको ही हमें डिटेल में वहां पर अपने तरीके से बड़ा बड़ा कर लिखना है बोर्ड में। फोर्थ हमारी हेडिंग रहेगी नवाब साहब का खीरे को सूंघ कर फेंकना। नवाब साहब ने जितनी भी प्रक्रिया करने के बाद उस खीरे क्या किया, उसको सूंघा, एक लंबी सी गहरी सांस के साथ उसको सूंघते हैं और क्या करते हैं, अब अच्छे से निगाहें भरकर देखते हैं, ओठों तक लेके जाते हैं मुंह तक और वापस क्या करते हैं, उसे खिड़की के बाहर फेंक देते हैं। लास्ट लाइन इसका लास्ट हेडिंग रहेगी नवाबी गर्व। नवाब थे तो नवाबी गर्व तो रहेगा, यानी सारे खीरे बाहर फेंक कर उन्होंने तौलिए से हाथ पोंछ लिया। खीरे उन्होंने खाए नहीं तो अब पोंछ कर क्या कर लिया, अपनी टॉवल से हाथ पोंछ कर इस तरह संतुष्ट होकर लेट गए जैसे उनका पेट भर गया और वे बहुत थक गए हों। ठीक है ना। लेखक, अब इसके बाद लास्ट में हम हेडिंग नहीं है, हम थोड़ा सा वैसे ही लिख देंगे लेखक के बारे। लेखक सोचने लगा कि क्या स्वाद और सुगंध से जब इस तरह पेट संतुष्ट हो सकता है, मतलब भर सकता है, तो इतने में नवाब साहब ने जोर से डकार ले लिया। तो ये क्लियर हुआ है कि उनका पेट भर गया। लेखक की ओर देखकर, वे लेखक की ओर देखकर बोले, खीरा लजीज था। ठीक, यह सुनते ही लेखक को लगा कि ये नवाब साहब ही हैं नई कहानी के लेखक। नई कहानी मतलब जो नई कहानी होगी, लेखक ने क्या सोचा, ये कौन होगा, नई कहानी किसके ऊपर होगी, नवाब साहब के ऊपर। अगर सुगंध और स्वाद की कल्पना से पेट भर सकता है तो बिना विचार, घटना और पात्र के नई कहानी क्यों नहीं लिखी जा सकती। तो आज का हमारा यही, अच्छा जो इसके क्वेश्चन आंसर है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेज दूंगी। ठीक, अब इसका थोड़े से क्वेश्चन आंसर मैं यहाँ बता दूं आपको, जो मोस्टली आते हैं।
जैसे एक दिया हुआ, लेखक को नवाब साहब के किन हाव भावों से महसूस हुआ कि उनमें बातचीत करने के लिए तनिक भी उत्सुकता नहीं है। तो इसका रहेगा, लेखक को डिब्बे में आया हुआ देखकर नवाब साहब की आँखों में असंतोष छा गया। नाक में सुकड़ जाना, जैसे कोई आ जाता है ना और हमें नहीं चाहते कि कोई आए तो अजीब सा चेहरा बन जाता है, तो असंतोष सा छा गया। ऐसा लगो मा, लगा मानो लेखक के आने से उनके एकांत में बाधा पड़ गई हो। अगला है, बिना विचार घटना और पात्रों के भी क्या कहानी लिखी जा सकती है? यशपाल के इन विचारों से आप क्या समझते हैं? तो हम यशपाल के विचारों से सहमत हैं। बिना घटना, बिना पात्र और बिना विचार के कहानी नहीं लिखी जा सकती, नहीं लिखी जा सकती। कहानी का अर्थ ही है क्या हुआ उसे कहना, उसे नहीं लिखी जा सकती। अतः जब घटना नहीं होगी तो वह कैसे पता चलेगा कि क्या हुआ? बिना पात्रों के कुछ होगा कैसे, घटेगा कैसे? कहानी में कोई ना कोई विचार, पात्र या उद्देश्य आवश्यक। ये बात बिल्कुल सही है। जब कहानी में कोई पात्र ही नहीं होगा तो जो भी कहानी होगी उस कहानी में कुछ ना कुछ करने वाला कोई ना कोई किरदार तो होगा। कोई काम क्रिया अपने आप तो हो नहीं जाएगी, मतलब कोई भी वर्क होगा वो अपने आप नहीं होगा। तो हर कहानी में एक ना एक कैरेक्टर होता है और जब को कैरेक्टर होता है तो वो कुछ ना कुछ करेगा जरूर। तो वो करेगा, क्या करेगा, तो ये क्या होती है कि स्टोरी कहानी में बिना किसी घटना के और बिना किसी पात्र के कोई कहानी नहीं लिखी जा सकती। एक क्वेश्चन है, नवाब साहब द्वारा खीरा खाने की तैयारी करने का एक चित्र प्रस्तुत किया है, इस पूरी प्रक्रिया को अपने शब्दों में लिखिए। खीरा काटने की जो उनकी प्रक्रिया थी ये तो हम आपको बना के अपने तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि बताया था बार बार पहले भी बता चुके दो बार। जैसे कि खीरा को उन्होंने सीट के नीचे रखे, एक लोटे से खिड़की के बाहर धोते हैं, तो उसको टॉवल से अच्छे से पोंछते हैं, फिर छीलते हैं, उसको काटते हैं नमक में। तो ये सब अगर आपने स्टोरी इसकी पढ़ी है तो आप सारे आंसर इसके बना के कर सकते हो, कुछ भी कहीं से आ जाए मजाल की आपके आंसर गलत चले जाए। बस कहानी को आप अच्छे से समझिए। तो फिलहाल आज के लिए हमारा ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। इस वीडियो को हम यहीं फिनिश करते हैं। अगले नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे। Take care students, okay.